और महाराष्टी की सियासत में आज बड़ा दिन है एकनाश शिंदे और उद्धव ठाकरे के बीच ये पावर गेम की लड़ाई पर आज सुप्रीम कोट फैसला सुनाएगा चीफ जस्टिस के अगुआई वाली पांच जजों की समविधान पीट सोलह बागी विधायकों के भविश्य पर फैसला करेगी नौदिन की सुनवाई के बाद सोलह मार्श को सुप्रीम कोट की समविधान पीट ने फैसला सुरक्षित रखा था कोट की इस फैसले से ये तै हुगा कि उद्ध ठाकरी का दावा सही है क्या फिर एक नाच शिंदे का शिंदे उद्ध विवाद पर सुप्रीम फैसला आज पाला बदलने वाला विधायकों का सुप्रीम कोट तै करेगा भविश महराश्ट की राजनीती में आज बेहद एहम दिन है सुप्रीम कोट की पाँच जजों की समविधान पीट आज सोलह विधायकों के भाग्ये का फैसला करेगा चीफ जस्टिस डीवाई चांदरचूड की अध्यक्षता वाली पाँच जजों की बेंच ने सोलह मार्च को मामले पर फैसला सुरक्षित रखा था इसे पहले कोट ने नौ दिनों तक उद्धव ठाकरे गुट एकनाथ शिंदे गुट और राज्यपाल कार्याले के वकीलों को सुना था सुनवाई के दोरान उद्धव केंप ने शिंदे की बगावत और उनकी सरकार के गठन को गैर कानूनी बताया वहीं दूसरी तरब शिंदे गुट ने कहा कि विधायक दल में तूट के बाद राज्यपाल ने फ्रोटेस्ट का आदेश दे कर सही किया था सुप्रीम कोट के फैसले सिप पहले ही दोनों ही गुट अपनी जीत का दाबा कर रहे हैं सभी को फैसला उनके पक्ष में आने की उमीद है तो हम उसके अपर डिस्कॉलिबाई की कारवाई कर सकते हैं और उसके आमदार की जा सकती है पूरा कानून विवस्ता और देश की नाए विवस्ता पे पूरा भरोसा है देश के समविधान पे भरोसा है सुप्रीम कोट के फैसले को लेकर शिंद्य गुट पूरी तरह से बेफिक्र है अगर सुप्रीम कोट का फैसला मुख्यमंत्री एकनाथ शिंद्य समेत उनके सुला विधायकों के खिलाब भी आता है तब भी सरकार को कोई खत्रा नहीं होगा क्योंकि 288 सीटों की महाराष्ट विधानसभा की कुल विधायकों की संख्या 16 डिस्क्वालिफाई होने के बाद भी 272 होगी ऐसे में बहुमत के लिए 137 विधायकों का समर्थन जरूरी होगा इस वक्त बीजेपी शिवसेरा के पास 164 का बहुमत है 164 में से 16 विधायक डिस्क्वालिफाई भी हुए तो संख्यावाल 148 होता है इसलिए सरकार को खत्रा नहीं होगा महराष्ट सरकार के अस्थितों को कुछ भी धोका नहीं हमारा अस्थितों आबादित है कोई भी ऐसा निर्णे नहीं आहे गा जो महराष्ट सरकार को धोका दे इसके उपर हमारा पुरा भरोसा है क्योंकि सरकार सविधान के अनुसार चलता है लोकशाई के अनुसार चलता है तो मुझे लगता है सविधानिक अधिकार विधी मंडल को है विधी मंडल के अध्यक्षकों है तो मुझे लगता है कि उसी तवर पर निकाल होगा ऐसा हमें उमीद है वही उद्धव गुट शिबसेना संविधान का हवाला देकर सुप्रीम कोर्ट से नियाय की उम्मीद कर रहा है पारटी नेता अधित्य ठाक्रे का कहना है कि हर दल यहां दल दल का निर्मान कर रहा है हर एक दल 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 निर्मान कर रही है बयान करके मैं उसमें जाना नहीं चाहता हमारा नया देवतावे पूरा विश्वास है और यही है कि जिस समविधान के हम पूजक है उसी को अगर लेके जाए आगे तो मुझे लगता है यह देश की भलाई होगा 2022 में एकनाच शिंदे की अगवाई में विधायकों की बगावत के बाद मुख्यमंतरी उद्धव ठाकरे को इस्तीफा देना पड़ा था इसके बाद एकनाच शिंदे के नित्रत्व में नई सरकार का गठन हुआ था इस पूरे घटना क्रम को लेकर जून और जुलाई 2022 में कई याचिकायें सुप्रीम कोर्ट में दाखिली की गई जिन्हें अगस्त 2022 में सम्विधान पीट को सौंप दिया गया था शिंदे की बगावट से लेकर अब तक महराज की राज्जियुतिक परिष्थितियां काफी बदल चुकी है है इस वक्त बीजेपी के समर्ठन में शिंदे की बहुमत वाली सरकार महराज में है चुनाब आयोग भी फैसला दे चुका है कि शिंदे की शिव सेना ही असली शिव सेना है एकनात शिंदे सरकार को तभी खत्रा हो सकता है जब सम्विधान पीठ यह तै कर दे कि जिस समय शिंदे और उनके विधायकों ने सरकार बनाई उस समय वे विधान सबाकी सदस्यता के अयोगे थे